सीकर और नागौर के लगभग 15 लोग केरल की बाढ़ में फंस गए हैं। इस पर परिजनों ने जिला कलेक्टर सीकर को पत्र देकर उनको बचाने की गुहार लगाई है। जिला प्रशासन ने भी तुरंत कार्रवाई करते हुए शासन सचिव, आपदा प्रबंधन और सहायता विभाग को कार्रवाई के लिए भेज दिया है। परिजनों ने बताया कि पहले संपर्क हो रहा था, लेकिन अब फोन बंद आ रहे हैं। बता दें कि पीड़ित राजस्थानी केरल के एर्नाकुलम जिले के गांव कालड़ी में फंसे हुए हैं। वो वहां मेकालड़ी मस्जिद के पास रह रहे थे। बाढ़ में फंसे लोग चटाई की फैक्ट्री में काम करने के लिए गए हुए थे। बाढ़ में फंसे प्रताप सिंह ने शुक्रवार सुबह फोन पर जानकारी दी थी कि उनके पास 10 फीट पानी चढ़ा हुआ है और वो एक इमारत की दूसरी मंजिल पर शरण लिए हुए हैं। तीन दिन से उनका बाहर निकलना नहीं हो पा रहा है। बिजली गई हुई है, खाने पीने का सामान भी धीरे धीरे कम हो रहा है। वहीं अब फोन बंद हो जाने के बाद से परिजन परेशान हो गए हैं और किसी भी तरह से उनके सकुशल वापसी की प्रार्थना कर रहे हैं।